आई पेल 2022 में कुली यहां पे 68 मैचेस कम्पलीट हो चुके एंड टोटल 68 मैचेस कम्पलीट होने के बाद फाइनली तीन टीम्स ओफिसली प्लियोप के लिए कौलिपाई कर चुकी है एंड चौती कौन सी टीम हो सकती है पॉन्स टेवल को डीटेल में एनलाइस करने वाले विडियो बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला है विडियो को हैंड तक जहू देखेगा तो गैस बनादरी कि एक और नई विडियो को सुरू करते है तो लोब सोषी आपे सब सुबेले कल के मैच के बारे में बात कर लेते हैं कल का मैच जो यहाँ पर चलने सुपर किंग वसीस राजयस्तान रोज के बीच में खेला गया थे एंड ये मैच राजयस्तान रोज की टीम पान्च विक्टों के साथ जीत गई इसे के साथ राजस्तान रोल्स की टीम प्लियोफ के लिए कौलिपाई कर चुकी है इसे के साथ टॉप टू भी सिक्योर कर चुकी है जो कौलिपाईर बने बोई याँ पे अब गुजरा टाइटन्स वसीस राजस्तान रोल्स की बीच में खिला जाएगा एड वहीपे लगनो सुपर जायंज के टीम ऐलमीनेटर खहलने वाली है अब फटड़फ पाउंजडड़ को एनिलाईज कर लेते, बात करते नंबर एक के दूगाय़, अभे पाउंजड़बल पे नंबर एक पे गुजरा टाइटंस के टीम है गुजराथ टाइटेंस की टीम ने कुलियां पे 14 मैचस के लिए जिसमें से 10 मैच जीती है चार मैच हारी है 20 पॉइंट के साथ इनका नेटर रेट प्लस 0.316 का है गुजराथ टाइटेंस की टीम ओफिसली प्लोप के लिए कौलिफाई कर चुकी है और इसे के साथ कौलिफाईर बन खेलेगी जो यहां पे राजस्तान डोल्स के खिलाब होने वाला है अब यहां पे बात करते है नंबर दू की दुगाए से पॉन्स्टिबल पे नंबर दू पे राजस्तान डोल्स की टीम है राजस्तान डोल्स की टीम ने कुल यहाँ पर 14 मैच इसके लिए जिसमें से 9 मैच जीती है पाच मैच हा रही है 18 पॉंट्स के साथ इनका नेटर नेट है प्लस 0.298 का राजस्तान डोल्स की टीम भी ओफिसली फ्ले अप के लिए कौलिफाई कर चुकी है राजस्तान डोल्स की टीम भी कौलिफाईर वन खेलेगी जो यहाँ पर गुजरा टाइटेंस के खिलाप होने वाला है अब यहाँ पर बात करते है नंबर 3 की दुगाए से पॉंस्टिबल पर नंबर 3 पर लखनो सुपर जाइंस की टीम है लखनो सुपर जाइंस की टीम ने कुलियां पर 14 मैच इस खेले जिसमें से 9 मैच जीती है 5 मैच हारी है 18 पॉंट्स के साथ इनका नेटरन रेट है प्लस 0.251 का लखनो सुपर जाइंस की टीम भी ओफिसली प्लोप के लिए कौलिफाई कर चुकी है लखनो सुपर जाइंस की टीम एलिमिनेटर मुकाबला खेलने वाले जिसमें से 8 मैच जीती है 6 मैच हारी है 16 पॉंट्स के साथ इनका नेटरन रेट है माइनस 0.253 का अब RCB की टीम आलमोस फ्लोप के लिए कौलिफाई कर चुकी है अगर एक रिजल्ड उनके फेवर में जाता है तो RCB की टीम कौलिफाई कर जाएगी वो यह है कि मुंबई इंडियन्स की टीम डली कापिटल्स को हरा दे आज जो मुकाबला होने अवाला अगर वो मुकाबले है मुंबई इंडियन्स की टीम डली कापिटल्स को हरा देती तो आपर RCB की टीम कौलिफाई कर जाएगे अब यह बात करता नमबर 5 की टुगाई से पर पॉंस्टिबल पर नमबर 5 पर डली कापिटल्स की टीम है डली कापिटल्स की टीम ने कुलिए यहाँ पर 13 मैच इसके लिए जिसमसे 7 मैच जीती है 6 मैच हार यह 14 पॉंट्स के साथ इनका नेटरन रेट है प्लस 0.25 पाई का डली कापिटल्स को अगर फिलोफ के लिए कौलिफाई करने है तो गैसा आपर डली कापिटल्स को अपना बच्चवे एक मैच ही जीतना होगा जो यहाँ पर मुंबई इन्डेस के खिलाफ होने वाला है अगर हो मैच जीत जाती है तो यहाँ पर डारेक्ली डली कापिटल्स की टीम फिलोफ के लिए कौलिफाई कर जाएगी अगर मुकाबला हार जाती है तो यहाँ पर RCB की टीम कौलिफाई कर जाएगी तो गाइस कॉमेंट करके ज़रूब बताएगी कौन से टीम चौते स्थान पर एंड कर सकते है आर से भी या फिर डैली कैपिटल्स और नमबर चे से लेकर नमबर दस तक जो भी टीम है वो यहाँ पर एलिमिनेट हो चुके अब यहाँ पर बात करते है आज के मैच के बारे में तो आज का मैच सबसे इंपोर्टन रहना वाला है जो यहाँ पर मुंबई इंडियन्स एंड डैली कैपिटल्स की बीच में खिला जाएगा एंड यह मैच कंपिट होने के बाद पता चल जाएगी आखे कौन सी चार टीम है प्लोप में रहने वाली है अगर मुंबई इंडियन्स की टीम जीच जाते है तो आपर आर्सेब की टीम कौलिफाई कर जाएगी एंड वही पर डैली कैपिटल्स की टीम जीच जाते है तो आपर डैली कैपिटल्स की टीम कौलिफाई कर जाएगे अब हमें बात करते है कौन सी चार टीम है जो आपर प्लोप के लिफाई कर सकते है मुंबई इंटेन्स की टीम डैली कैपिटल्स को हरा सकती है आप वोका लगता है नमबर चार पर कौन सी टीम रह सकती आर्सेब या पिर डैली कैपिटल्स कॉमेंट करके जरू बताएगा और इंची के साथ वीडियों को इंट करते है विड़ आपको थोड़ी पचाना आति आपको थोड़ी करदे ऑस्यू पर रौटिंग गईस गूट बाए